हमारे पास हाल ही में असेंबल किया हुआ Printed Circuit Board सफाई के लिए तैयार है। चुनौती है फ्लक्स के सभी निशानों को हटाने और असेंबली को आयोनिकली साफ सुथरा बनाने की। मैं सिर्फ FR104 cleaner का उपयोग करूंगा, जो विशेष रूप से rosin flux अवशेषों को हटाने के लिए तैयार किया गया है। हमें दो टब चाहिए, एक FR104 solution के लिए और दूसरा सादे पानी के लिए। FR104 का एक हिस्सा लें और इसे FR104 solution के लिए चयनित टब में डालें। अब विआयनीकृत यानी डीआयोनाइज्ड पानी या साफ फिल्टर्ड पानी के चार भागों को लें और इसे टब में मिलाएं। अब वो हिला के अच्छी तरह से मिलाएं। अब वो printed circuit board assembly FR104 tub में डाल दे और इसे 20 मिनट के लिए भिगो दें। Printed Circuit Board assembly को अब टब से बाहर निकालें और इसे धीरे से ब्रश करें। मैं देख सकता हूं कि फ्लक्स अब निष्क्रिय हो गया है और सोल्डर जोड़ों से फ्लक्स ढीला हो गया है। ब्रश करने से Printed Circuit Board assembly से सभी निष्क्रिय फ्लक्स अवशेष आसानी से हट जाएंगे। अब Printed Circuit Board assembly को पानी के टब में डुबोएं और इसे अच्छी तरह से पानी में हिलाएं। अगर एक से ज्यादा पीसीबी हो तो आपको स्वच्छ पानी के लिए एक बड़ा टब चाहिए। सबसे अच्छा तरीका है कि चल रहे पानी के नीचे पीसीबी को खंगालना है। ये पीसीबी असेंबलियों को आयनिक रूप से साफ करने का एक सरल लेकिन महत्वपूर्ण कदम है। सभी निष्क्रिय फ्लक्स अवशेषों के अंश और FR104 solution के निशान को पानी में Printed Circuit Board assembly को धोने से हटा दिया जाता है। Printed Circuit Board assembly अब बिल्कुल साफ हो गई है। जैसा कि फ्लक्स के निशान पूरी तरह से हटा दिए गए हैं, Printed Circuit Board assembly अब उज्जवल और चमकदार दिखती है।
इसने पहचान चिन्ह और प्रिंट को बरकरार रखा है। उपयोग करने से पहले Printed Circuit Board Assembly को सुखाएं।